नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Exam Learner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित RO/ARO एग्जाम यानी कि समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी का जो पेपर हुआ था 5 दिसंबर 2021 को सामान्य हिंदी का ऑफिशियल आंसर की देखेंगे, जो कि आज आयोग के द्वारा ऑफिशियल आंसर की जारी किया गया है। तो ये सेट सी का पेपर है, आप लोग जो है क्वेश्चन को देख के जो है मिलान कर सकते हैं और जिनका सेट सी होगा वो सीधे जो है आप मिला सकते हैं यहाँ से डायरेक्ट। तो चलिए जो है देखते हैं समान हिंदी का जो पहला प्रश्न था, सेट सी का पेपर है, ध्यान दीजिएगा आप लोग, और जिनका अदर सेट होगा वो क्वेश्चन को देख के जो है अपना मिलान कर सकते हैं। ये ऑफिशियल आंसर की के द्वारा जो है मिलाकर आपको बताया जा रहा है। एक वाक्य में विशेषण अशुद्ध है वह कौन सा है? तो इसमें ए ऑप्शन जो है सही है, सुंदर सुंदरी लड़की जो है ये गलत है। दूसरा प्रश्न है हुतासन का पर्यायवाची, तो हुतासन का पर्यायवाची अग्नि हो जाएगा, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है जो तोला जा सके उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो परिमेय सही हो जाएगा, सी ऑप्शन यहाँ पे। और चौथा प्रश्न है बिजली का पर्यायवाची पूछा गया है, दामिनी सही हो जाएगा। और जो युद्ध में स्थिर रहता है उसके लिए एक शब्द होगा युधिष्ठिर, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो परीक्षा सही हो जाएगा यहाँ पे। और निम्नलिखित विकल्पों में से चंचरीक शब्द का पर्यायवाची चुनिए, तो भ्रमर यानी कि भंवरा हो जाएगा, बी ऑप्शन सही। चौथा का तत्सम शब्द पूछा गया है तो चतुर्थ सही हो जाएगा, डी ऑप्शन यहाँ पे। और हस्ती किस शब्द का तत्सम रूप है? तो हाथी का हो जाएगा, सी ऑप्शन सही है। और आवर्तक का विलोम शब्द पूछा गया है तो अनावर्तक, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है वह कवि जो तत्काल कविता करे उसके लिए एक शब्द हो जाएगा आंसू कवि, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? तो दाढ़ी तद्भव शब्द है, इसमें दाढ़ी का तत्सम होता है दृष्टि का। अगला क्वेश्चन है जो किसी विषय का ज्ञाता हो उसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो वह विषय विशेषज्ञ कहलाता है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से एक वर्तनी शुद्ध है कौन सा? तो कवयित्री, ये सही लिखा हुआ है यहाँ पे, बाकी सभी गलत हैं। अगला प्रश्न है अपर्णा शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? तो पार्वती हो जाएगा, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। सब कुछ जानने वाले के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो सर्वज्ञ हो जाएगा। और सदाचार का विलोम क्या होगा? कदाचार हो जाएगा, बी ऑप्शन सही। जिसकी विशेषता बताई जाए उसे कहते हैं तो विशेष्य कहलाता है वह। और बिना पलक झपकाए एक शब्द क्या होगा उसके लिए? तो निर्निमेष होगा, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। पांडु शब्द विशेषण की दृष्टि से क्या है? तो विशेषण और विशेष्य दोनों है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में तत्सम शब्द कौन सा है?
तो तत्सम इसमें पंक्ति हो जाएगा, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति क्या कहलाता है? तो रिक्त कहलाता है, सी ऑप्शन सही होगा यहाँ पे। कोई आदमी आया है वाक्य में प्रयुक्त विशेषण क्या होगा? तो अनिश्चयवाचक विशेषण होगा यहाँ पे, ए ऑप्शन सही हुआ। निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द कौन सा है? तो यौवन जो है ये तत्सम शब्द है। और अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है? तो इसमें ए ऑप्शन आप देख सकते हैं, याज्ञवल्क्य जो है ये गलत है, बाकी सभी सही हैं। सदृश भी सही है, गृहिणी भी सही है और हस्तक्षेप भी सही है। छब्बीसवां प्रश्न है, निम्नांकित में से तद्भव शब्द चुनिए, कौन सा होगा इसमें तद्भव? तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा, बांझ तद्भव है, इसका तत्सम होता है बंध्या। सत्ताईसवां प्रश्न, निम्नलिखित में पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द नहीं है कौन सा? तो इसमें अचल जो है ये पृथ्वी का पर्यायवाची नहीं है। अगला प्रश्न है, गौरव का विपरीतार्थक शब्द यानी कि विलोम पूछा गया है, लाघव सही हो जाएगा, बी ऑप्शन। और निम्नलिखित में एक वाक्य जो शुद्ध है वह कौन सा है? तो बी ऑप्शन आप देख सकते हैं, उसने मुक्त हस्त धन लुटाया, ये सही है। और निम्न निम्नलिखित में विशेष शब्द बताना है तो मानस ये विशेष है। और इकतीसवां प्रश्न है, एक की वर्तनी शुद्ध है कौन सा है वह? तो इसमें आधिकारिक, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और सौ गुना लंबा में विशेषण का कौन सा भेद है इसमें? तो आवृत्तिवाचक विशेषण है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तिमिर का पर्यायवाची पूछा गया है, अंधकार हो जाएगा। अमृत का विलोम हो जाएगा विष, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में एक वाक्य जो शुद्ध है वह कौन सा है? तो इसमें ए ऑप्शन शुद्ध है, उस जंगल में प्रातःकाल का दृश्य बहुत ही सुहावना होता था। छत्तीसवां प्रश्न है, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो इसमें प्रामाणिक सही हो जाएगा, सी ऑप्शन। घोड़ा का उपयुक्त तत्सम शब्द कौन सा हो जाएगा? तो घोटक हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अनुरक्ति का विपरीतार्थक शब्द यानी कि विलोम पूछा गया है तो विरक्ति होगा यहाँ पे, सी विकल्प सही हो जाएगा। करपट का तद्भव रूप पूछा गया है तो कपड़ा हो जाएगा। और आधुनिक का विलोम क्या हो जाएगा? तो आधुनिक का विलोम हो जाएगा आपका यहाँ पे प्राचीन, सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। और इनमें से वसुधा का पर्यायवाची शब्द कौन सा हो जाएगा? तो विपुला हो जाएगा, ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। प्रताप सिंह का घोड़ा काला है, इनमें काला शब्द विशेषण की दृष्टि से क्या है? तो विधेय विशेषण होगा, क्योंकि जो है काला बाद में आया है घोड़े के, पहले आता तो आपका विशेष विशेषण होता, लेकिन घोड़ा काला है तो यहाँ पे विधेय विशेषण हो जाएगा। अनुग्रह का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द यानी कि विलोम हो जाएगा विग्रह। चोर का पर्यायवाची शब्द खनक हो जाएगा, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और इसमें से शुद्ध वर्तनी का शब्द कौन सा है?
तो अनुकूल, ये सही है आपका डी ऑप्शन। निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? तो आयोग के द्वारा जो है इसमें बी ऑप्शन सही किया गया है, गयंद। हालांकि अग्ना भी जो है ये तद्भव शब्द है, लेकिन आयोग के द्वारा जो है बी ऑप्शन सही किया गया है, ये आपका विवादित प्रश्न में आ जाएगा। अगला जो प्रश्न है, इनमें से विलोम शब्दों का एक सही युग्म कौन सा होगा? तो इसमें डी ऑप्शन सही किया गया है आयोग के द्वारा आदृत तिरस्कृत। अगला प्रश्न है, जिसकी आशा न की गई हो उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? अप्रत्याशित, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और इनमें से प्रथम का उपयुक्त जो है विपरीतार्थक यानी कि विलोम शब्द पूछा गया है, तो प्रथम का हो जाएगा अंतिम, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। जो ईश्वर में विश्वास रखता हो उसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो आस्तिक हो जाएगा, बी ऑप्शन यहाँ पे सही। और कम बोलने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? तो मितभाषी सही हो जाएगा यहाँ पे। चंद्रहास का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? तलवार, बी विकल्प सही हो जाएगा। निम्नांकित में एक वाक्य जो शुद्ध है वह कौन सा है? तो बिना टिकट यात्रा दंडनीय है, ये सही है, बाकी सभी यहाँ पे गलत हैं। और गोधूम का तद्भव शब्द बताना है यहाँ पे, गो गेहूं हो जाएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नैसर्गिक का विलोम शब्द क्या होगा? कृत्रिम, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। जीभ का पर्यायवाची पूछा गया है तो रस, रसना हो जाएगा, बी ऑप्शन यहाँ पे सही है। प्रयागराज में दसवां व्यक्ति कोरोना पीड़ित है में दसवां जो है शब्द पूछा गया क्या है? तो दसवां शब्द आपका क्रमवाचक विशेषण हो जाएगा यहाँ पे, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इनमें से खेलना शब्द से बना विशेषण क्या हो जाएगा? तो खिलाड़ी हो जाएगा। और निम्नलिखित में से एक शब्द विशेषण नहीं है, कौन सा है वह? तो अचार, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और अंतिम प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? तो इसमें अधीन, बी ऑप्शन आप देख सकते हैं, अधीन नहीं होगा, गलत है ये, अधीन जो है सही हो जाएगा, बी विकल्प। तो ये साठ प्रश्न जो कि सामान्य हिंदी में पूछे गए थे समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी, जो कि पाँच दिसंबर को यह पेपर हुआ था। तो आप लोगों का स्कोर कितना हो रहा है हिंदी में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और जीएस का भी जो है ऑफिशियल आंसर की चैनल पे अपलोड कर दिया गया है, तो उसे भी आप लोग देख सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।